आईए हम बात करते हैं टाइफाइट भुखार की बारे में बहुत आर्मी परसान है टाइफाइट भुखार से टाइफाइट आपका भुखार हो गया हो और ठीक ना हो रहा हो तो इसके लिए हम आपको आउरवेदिक दवा लेकर आए हैं इसे आप खा करके अपने टाइफाइट को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं आपका टाइफाइट हो गया हो तो आपके लिए बता दे रहे हैं वो कैसे पता चल जाएगा कि आपका टाइफाइट है या नहीं है हलकालका सरीर में दर्द रहेगा हमेशा और हमेशा फिवर हलकालका रहेगा तो आप समझे टाइफ हाइट हो गया है आपका और दवा करा रहा है ठीक नहीं हो रहा है तो आपके लिए हम आवर्वेदिक दवा का नाम बताने जा रहे हैं और दिखा रहे हैं आपको लेना है गुरूच यह दे सकते हैं गुरूच है गुरूच का लकड़ी है इसे आप ले सकते हैं गुरूच का लकड़ी लें और थोड़ा सा उसमें नीव का छाल लें दोनों के एक मिलाएं और एक ग्लास पानी में डाल करके गर्म करें जब आधा ग्लास बच जाए त तो उसे पी लें, इसको आपको सेवन करना है सुबह और साम, दो टाइम आपको यूज करना है कम स्कूम पंदरे दिन, पंदरे दिन तक यूज करेंगे आपका टाइफाइट एक दम जल से खुतम हो जाएगा, आपको लेना कहा है गुरूज का लकड़ी और नीप का छाल, नी नीखा हो जाएगा, पीने में बहुत दिक्कत होगा, तो आपको लेना है गुरूज का लकड़ी और नीप का छाल, एक गिलास पानी में वाइल करें, उसे इतना वाइल करें कि ओ आधा गिलास से ही कम बचे, उसे पी लें, सुबह साम दो टाइम आपको लेना है, आप देख और ए किराना इस टूर पापको गुरूच मिल जाएगा, नीप का छाल तो आप कहीं से भी ले सकते हैं, और जो हमारा वीडियो पसंद आए तो सस्क्राइब और लाइक जरूर करें